नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. बिहार में भले ही जातीय गणना का रास्ता साफ हो गया है, लेकिन अब इस मामले में ताज़ा अपडेट ये है कि अब Patna High Court के इस फैसले को Supreme Court में चुनौती दी गई है। आपको बता दें कि याचिकाकर्ता अखिलेश कुमार ने Supreme Court का दरवाजा खटखटाया है और साफ कहा है कि Patna High Court के इस फैसले को रोक दिया जाए। आपको याद होगा कि बीते दिन Nitish सरकार ने भी Supreme Court का दरवाजा खटखटाया था। तो अब बड़ा सवाल ये है कि अब आगे क्या कुछ होगा। सवाल ये भी है कि क्या एक बार फिर से जातीय गणना पर रोक तो नहीं लग जाएगी। तो आज हम इसी मौजू पर बातचीत करेंगे और हमारे साथ इस मौजू पर बातचीत करने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं सीनियर एडवोकेट देव प्रकाश जी। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
शुक्रिया मैम।
जी, तो जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा कि जिस तरह से Nitish सरकार को एक बार राहत मिल गई Patna High Court से, लेकिन उसके बावजूद Nitish सरकार ने Supreme Court का दरवाजा खटखटाया है और इसके पीछे की क्या वजह लगती है आपको?
देखिए, बिहार सरकार की शानदार जीत हुई है और Nitish सरकार Supreme Court दरवाज़ा खटखटाई नहीं है, उन्होंने कैविट फाइल किया है।
हम्म हम्म जी।
कैविट का मतलब होता है कि अगर हमारे इस केस में कोई हमारे विरुद्ध अगर आदेश होता है तो उसके पहले हमें भी सुन लिया जाए।
हम्म
उसी का तीन महीना उसका मियाद होता है, तीन महीना के अंदर ही उसका रहता है।
ठीक है।
तो उन्होंने एक एहतियात के तौर पर इसको फाइल किया कि अगर
हम्म डर डर था किसी बात का Nitish सरकार को?
देखिए, कई एक बार क्या होता है, Supreme Court में लोग जाते हैं भी कई बार Supreme Court बिना सुने भी Stay देने में ऐसा कुछ नहीं, कैविट देने के बाद भी चाहेगी तो Stay Supreme Court दे सकती है।
हम्म हम्म
Supreme Court के Stay देने के लिए कोई ऐसा नहीं दोनों पक्ष को सुनना एकदम आवश्यक है, ऐसा भी कुछ नहीं है, Stay ऐसे भी दिया जा सकता है।
आवश्यक है। हम्म हम्म हम्म
और जो आदेश हुआ है, इंट्रीम Stay जो हुआ था जनगणना का, और जो फाइनल ऑर्डर है, दोनों पोल से पार्ट है।
हम्म
दोनों में जिन बातों को वहाँ पर यस कहा गया उन बातों को यहाँ नो कहा गया।
ठीक है। नो कहा गया।
ये जो ये जो घटना घटी इसमें
हम्म
तो बहस की गुंजाइश तो बनी हुई है, बहस की गुंजाइश बनी हुई है।
बहस की गुंजाइश। जी।
क्योंकि एक यह भी बात कहा गया कि जो एक लिस्ट है, शेड्यूल सेवन है संविधान का, उसमें लिस्ट बना हुआ है, list one, list two, list three.
हम्म हम्म
List one केवल केंद्र सरकार का होता है, यूनियन गवर्नमेंट का होता है।
हम्म
लिस्ट टू राज्य सरकार का होता है और लिस्ट थ्री दोनों का होता है, उसमें दोनों कानून बनाते हैं, उसको कहते हैं कंकरेंट लिस्ट।
ठीक है। हम्म बिल्कुल। हम्म
बाद में नेहरू जी ने कराया था, पहले पहले लिस्ट थ्री नहीं बना था।
हम्म हम्म जी।
साथ में एक वो आर्टिकल 15 है, आर्टिकल 16, जिसमें कि इकोनॉमिकल ग्राउंड पर और कास्ट के ग्राउंड पर बहुत सारे रिजर्वेशंस दिए जाते हैं।
हम्म। जी।
उसके साथ साथ उसमें एंट्री नंबर 20 है, 23 है, 45 है, इन बातों को भी बहुत इलाबोरेटली डिस्कस किया गया है।
हम्म। हम्म।
एंट्री नंबर 45 लिस्ट 3 में है, उसमें कहा गया है कि स्टेटिस्टिक्स बनाने का अधिकार राज्य सरकार को भी है,
जी। हम्म।
सर्वे का भी इसको सर्वे डिक्लेयर किया गया है।
बिल्कुल जी।
लेकिन ये बातें इतनी एब्स्ट्रैक्ट हैं और इतना ज़्यादा ग्रे एरिया इसमें है कि इसमें बहस करने के लिए पूरी दुनिया बची हुई है।
अच्छा।
इसमें बहस अगर कराया जाएगा तो पूरी दुनिया बहस करेगी, ऐसा कुछ नहीं है, इसमें बहुत दुनिया बचा हुआ है।
हम्म हम्म। हम्म। मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि इसमें अभी भी बहुत सारे लूप होल्स हैं, या फिर आप ये कहिए कि बहुत सारे अनसुलझे पहलू हैं?
देखिए, लूप होल्स नहीं है, मोटा मोटी अगर कहा जाए जनगणना का अधिकार भारत सरकार के पास, जनगणना एक्ट है 1948 का, और जो लिस्ट 1 है, जो केंद्र सरकार का लिस्ट होता है, उसके एंट्री नंबर 69 में जनगणना का एकमात्र अधिकार भारत सरकार के पास ही आता है।
जी। अच्छा। जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। लेकिन ये लोग तो कह रहे हैं कि हम लोग जनगणना कहाँ करा रहे हैं, हम लोग सेंसस कहाँ करा रहे हैं, हम तो सर्वे करा रहे हैं।
देखिए, उसको इंट्रीम स्टे जब हुआ था, Patna High Court ने किया, तो उसमें कहा गया था कि this is a survey, this is a census in the garb of survey.
जी। अच्छा, this is census in the garb of survey.
ये सर्वे बोला, ये सेंसस ही है, सर्वे नहीं है।
अच्छा।
सर्वे का केवल वस्त्र पहना दिया गया है, कलर दे दिया गया है।
अच्छा जी।
यह बात Patna उच्च न्यायालय ने अपने इंट्रीम Stay में कहा, लेकिन फाइनल ऑर्डर में उसको चेंज कर दिया।
हम्म।
तो चेंज कर गया तो कोई ब्रह्मवाक तो हो नहीं गया। आप जानते हैं कोर्ट का जो ऑर्डर होता है कंटिन्यूअस रिफाइनमेंट की ओर जाता है।
हम्म।
अगर वहाँ भी जाएगा तो वहाँ भी 5 जज बेंच हो सकता है, इसलिए ऐसा नहीं है कि कोर्ट का ऑर्डर कंटिन्यूअस रिफाइनमेंट होता है।
हम्म। हम्म।
And this is the beauty of the court.
This is the beauty.
ये कोर्ट की ब्यूटी यही है कि कोर्ट में अल्टीमेट कुछ भी नहीं होता है और लोगों को गुंजाइश बना हुआ रहता है कि अपनी बात को और ऊपर तक ले जा सकें।
जी। हम्म। हम्म हम्म।
और जैसा कि वो पता है Supreme Court लोगों ने दायर कर भी दिया है केस।
बिल्कुल जी जी जी।
अब Supreme Court का क्या रुख होता है इस पर, वो फाइनल होगा।
वो फाइनल होगा। देखिए, जिस तरह से अभी भी मैंने आपको बताया कि याचिकाकर्ता अखिलेश कुमार भी Supreme Court पहुंच गए हैं, दरवाज़ा खटखटा दिया है, साफ कह दिया है कि Patna High Court ने जातीय गणना को लेकर जो फैसला सुनाया है उस पर फौरन रोक लगा दी जाए। तो अब बड़ा सवाल मेरा आपसे यही है कि आपको क्या लगता है, क्या एक बार फिर से जातीय गणना रुक तो नहीं जाएगी?
देखिए, हमको यह खबर नहीं है, पता नहीं लगा पाए हैं कि यूथ वो जो पेटिशनर हैं अखिलेश कुमार, तो एक प्रयास करके कुछ उनका है, या यूथ फॉर इक्वलिटी है अखिलेश कुमार का कोई है।
अखिलेश कुमार जी, याचिकाकर्ता जी,
अभी तक यह नहीं पता लगा कि अर्जेंट हियरिंग इनका एक्सेप्ट हुआ है कि नहीं हुआ है।
अच्छा।
क्योंकि Supreme Court में ही जाएंगे कि हमको फ़ौरन इसको सुना जाए और Supreme Court उसको मान लेगा कि हाँ फ़ौरन सुन लेंगे, वो सुनेगा तभी ना कुछ आदेश देगा।
हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल।
आज के दिन में बिहार सरकार के पास बुलेट जजमेंट, शानदार जीत उसके हाथ में है और उसने अपनी बातों को यहाँ स्थापित कर लिया है।
हम्म। बिल्कुल। स्थापित कर लिया है।
हाँ, as on date victorious state of Bihar है।
हम्म हम्म हम्म।
अब Supreme Court किस तरफ जाती है?
हम्म।
Supreme Court अगर यह आदेश दे देगी कि हर एक राज्य अपनी अपनी गिनती करा लें,
हम्म। हम्म। जी।
है तो गिन गणना ही, सर्वे तो है नहीं, गिन गणना ही है ये।
बिल्कुल, हाँ जी जी। हम्म।
इन किसी भी ढंग से गणना, आप तो you are counting the heads, उसके उसमें साथ में उसका इनकम है, कास्ट है, बहुत सारा चीज़ है, लेकिन है तो it is a counting, it is not a survey, it is a counting, enumeration इसको कहा जाएगा।
हम्म। बिल्कुल, एवरीथिंग जी। बिल्कुल जी। हम्म। जी।
तो मैंने यही कहा कि जहाँ तक हमें कानूनी जानकारी है, ज्ञान है, हो सकता है हम गलत भी हों, लेकिन गुंजाइश बहस की है।
हम्म। हम्म। गुंजाइश बहस की है, मतलब आप दबे लफ्ज में ये बता रहे हैं कि ऐसा हो सकता है कि एक बार फिर से जातीय गणना पर ब्रेक लग जाए, उस पर अभी भी काले बादल मंडरा रहे हैं।
देखिए, हमें जहाँ तक ज्ञान है, जनगणना का सर्वाधिकार सुरक्षित भारत सरकार के पास, उसके पास एक्ट भी है, उसके पास मैकेनिज्म भी है, उसके पास लॉ भी है।
हम्म। हम्म।
और जब कोई चीज़ स्पष्ट तरीके से कहीं रखा हुआ है, एक आर्टिकल 246 जिसको यहाँ डील भी किया गया है, आर्टिकल 246 बड़ा स्पष्ट तरीके से बोलता है कि अगर ऐसा कुछ लिस्ट वन में लिखा हुआ है तो बाकी सब लिस्ट में कुछ और भी लिखा हुआ तो कोई मतलब नहीं बनता है, वही प्रिवेल करेगा जो लिस्ट वन में है।
जी। हम्म। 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 हम्म।
और जो भारत सरकार केंद्र की जो शक्ति है उसको कहीं से डाइल्यूट नहीं किया जा सकता है।
डाइल्यूट नहीं किया जा सकता, डाइल्यूशन है।
इसमें कहीं ना कहीं डाइल्यूशन है, कहीं ना कहीं डाइल्यूशन है।
हम्म।
तो लेकिन अब पॉलिटिकल मुद्दा है, जाति की गणना है, तो भारत सरकार कितना प्रोटेस्ट करेगी इस केस को, इस पर भी डिपेंड करता है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। क्योंकि हमने देखा कि जैसे ही Patna High Court का फैसला आया तो इधर गणना जो है वो शुरू करा दी गई, पूरी फुर्ती के साथ शुरू करा दी गई।
प्रोटेस्ट उसमें कुछ भी गलत नहीं है, क्योंकि पहले गणना रोक दी गई थी और जो गणना रोक दी गई, सरकार जब सारे पिटीशन यहाँ को डिसमिस हो गए, सरकार ने अपना बाकी काम शुरू कर दिया, उसमें कोई दिक्कत नहीं।
जी। हम्म। हम्म। ठीक है, तो एक आखिरी सवाल हम ये जानेंगे आपसे कि अब क्योंकि आपको भी अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, तो हम ये जानेंगे कि आप अपने एक्सपीरियंस के आधार पर हमें बताइए कि क्या ऐसा हो सकता है कि एक बार फिर से जातीय गणना पर फैसला आ जाए, और ऐसा क्या हो सकता है कि Supreme Court जो है वो फैसला सुना दे और एक बार फिर से इस पर ब्रेक लगा दे?
देखिए, first day hearing supreme court में होने दीजिए, फर्स्ट डे हियरिंग हो जाएगी, उसके बाद ये सवाल मुझ पर मेरे सामने रखिएगा तो मैं उत्तर दे दूंगा आपको।
ठीक है। हम्म। मतलब आप उसके बाद बता दीजिएगा कि रुख क्या होने वाला है।
हम कोर्ट का रुख देख करके हम बताएंगे, मौसम का रुख देख करके, बादल देख के बताएंगे बारिश होगी कि नहीं होगी।
जी बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
फर्स्ट हियरिंग से ही हम बता देंगे कि होना होने क्या जा रहा है।
होने क्या जा रहा है। तो देखिए बड़ी बात कह दी है, till then fingers are cross.
Till till then fingers are crossed.
देखिए बड़ी बात कह दी है, साफ कह दिया है कि पहली हियरिंग होने दीजिए Supreme Court में, उसके बाद ही हम बता देंगे कि आखिर फैसला किसके हक में होने वाला है, किसको राहत मिलने वाली है और आगे जातीय गणना का क्या होगा। तो अब देखना होगा कि आगे आगे क्या कुछ होता है। लेकिन इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।